दोस्तों मैं सोरमली कापसवी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ आज Extra GK में हम देखने वाले हैं Top 29 ऐसे Question Answers जो की प्रिक्साओं में बहुत बार पूछे जाते हैं आप लोग इस वीडियो को सुरू से लिके एंट तक देखेगा और 29 में से कितने Questions के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना Score कमेंट बोक्स में जरूर बतेगा Extra GK की क्लास रात में 9 बजे होती है Only Top Study यूटूब चैनल पर अगर आप किसी भी competitive exam की त्यारी करते हैं दोस्तो इस वीडियो को जरूर देख लिए करें चलिए सुरू करते हैं पहला question है जैन द्रम के 23 तिरनताकर कौन थे मेरे प्यारे दोस्तो पहले question का सही उत्तर क्या रहेगा जल्दी से comment box में बतेगा तो सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तो right answer रहेगा परसवनाथ जी यानि की option b right answer हो जाएगा तो यह आपको याद अखना है दूसरा question आता है अर्थ सास्तर का nobel पुरुसकार किस वर्ष से परदान किया जा रहा है यह very very important mark कर लेना कहीं बार exam में आता है दूसरे question का right answer रहेगा दोस्तो 1969 से यानि की b right answer हो जाएगा तीजरा question है दक्सिन पस्चि मानसून की शुरुवात खालिस्तान महिने से होती है दोस्तो इस question का right answer हैगा जून जुलाई से होती है दोस्तो b right answer हो जाएगा तीजरे question का सेवता वाइरस होते हैं तो चोथे question का right answer क्या रहेगा देखिए right answer हैगा a question की होते हैं वाइरस तो 4 का right answer option a हो जाएगा पांचवा question है विडाल टेस्ट का उप्योग किस रोग को जाचने के लिए किया जाता है विडाल टेस्ट का उप्योग दोस्तो किस रोग को जाचने के लिए किया जाता है पाचवे कोशन का राइट आंसर हैगा टाइफ आइड यानि किसी राइट आंसर हैगा पाचवे कोशन का सहीवतर यह आपको यादक नहीं देखेए 6000 कोशन आंसर्स वाली जो हमारी मास्टर पीडियाप है दोस्तों आप किसी भी कॉम्पटिटिव एक्जाम की त्यारी करते हैं तो आप इस मास्टर पीडियाप को ले सकते हैं क्योंकि इस मास्टर पीडियाप के अंदर आपको हिस्ट्री, जोग्रफी, पॉलेटी, एकनॉमिक्स, फिजिक्स, कैमेस्ट्री, बायलोजी, करेंट फिर, कम्प्यूटर, स्टेटिक, जीके, करेंट फिर, दुजार तेज, यानि कि टोटल सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे जो कि किसी भी कॉम्प्यूटर्टिव एक्जाम के लिए कम्प्लीट सेलेबस होंगे अगर आप किसी भी एक्जाम की मास्टर पीडियाप लेना चाहते हैं तो हमारे इस वोट्सप नंबर पर एक मैसिज करिएगा हाई हेलो बिलकुल मत करना सिर्फ डिरेक्ट मैसिज लिखना सर मुझे मास्टर पीडियाप लेनी है और 500 रुपे की ये पीडियाप मात्र 170 रुपे मिल रहे है दोस्तों क्योंकि अभी भारी ओफर चल रहा है आपका और ये ओफर जल्दी समाप्त हो जाएगा तो फटाफट इस पीडियाप को लेने के लिए हमें मैसिज करिए और ये वोट्सप नंबर हर एक स्नायल में लिखाओ मिल जाएगा छटा कोशन है एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है राइट आंसर हैगा रेक्टिफायर का यानि कि ओप्षण ए राइट आंसर हैगा दोस्तो छटे कोशन का से उतर साथवा कोशन है केबिनेट मिशन किसके नेतरित में आया था दोस्तो साथवे कोशन का राइट आंसर हैगा पैतिक लोरेंस के यानि कि ओप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा आटवा कोशन है मैटूर बांध किस नदी पर है देखें मैटूर बांध मेरे प्यारे दोस्तों किस नदी पर है तो right answer हैगा कावेरी नदीपर आठवे question का right answer option यह हो जाएगा यह आपको याद दखना है नुवा question है जस्ता एवं तामबा के मिश्रन को क्या कहते हैं जस्ता एवं तामबा के मिश्रन को क्या कहते हैं तो नुवे question का दोस्तो right answer हैगा पीतल कहते हैं यानि कि नुवे कोशन का राइट आंसर हो जाएगा D ये आपको याद दखना है दस्वा कोशन है नियंत्रित मुद्रास्पिती की मध्य स्रेणी को क्या कहा जाता है दोस्तो राइट आंसर हैगा परतिय वस्पिती यानि की ओप्शन हो जाएगा दस्वे का राइट आंसर ओप्शन ए ये आपको याद रखना है ग्यारवा कोशन है किस हार्मोन को लडो उडो हार्मोन कहा जाता है देखे सेशन अच्छा लगे तो लाइक करना अपने भाई बेंद दोस्तों के साथ में सेयर करना और एक्स्ट्रा जीके की सबी वीडियोज देखने के लिए प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन वोक्स में है वहाँ से आप देख सकते हैं या फिर यूटूब पे सर्च करना एक्स्ट्रा जीके क्लासिज बाई ओनली टॉप इस्ट्री आपको सारी क्लासिज मिल जाएगे राइट आंसर हैगा दोस्तों एड्रे नेलीन हार्मोन यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा ग्यारवे कोशन का सेवत है बारवा कोशन है सांद्र एचसील में नाइट्रिक आमल मिलाने पर क्या बनता है तो इस कोशन का राइट आंसर हैगा क्रियसील क्लोरीन बनता है दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा तेरवा कोशन है भारत में किस वर्ष वन्य जीव संद्रक्षन अधिनियम लागू हुआ था तेरवे कोशन का राइट आंसर हैगा 1972 में यानि की ऑप्षन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ओफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी कहा अवस्तित है कोशन नंबर 14 का राइट आंसर हैगा चिन्नई में यानि की A is the right answer यह आपको याद अखना है पंदरवा कोशन है राइबोजोम किसके बने होते हैं राइबोजोम किसके बने होते हैं दोस्तों राइट आंसर हैगा RNA और प्रोटीन के यानि की पंदरवे कोशन का राइट आंसर भी हो जाएगा यह आपको याद अखना है सोलवा कोशन है मनुष्य के सरीर में प्लाजमोडियम कहा पर हमला करता है प्यारे दोस्तों सोलवे कोशन का राइट आंसर हैगा यकरत कोशिकाओं पर ठीक है सोलवे कोशन का राइट आंसर हो जाएगा भी यह आपको याद अखना है सतरवा कोशन है मानवों में निमिन सायक पाचन अंग नहीं है दोस्तो राइट आंसर हैगा कोलन में यानि की राइट आंसर इस डी सतरवे कोशन का राइट आंसर डी हो जागा एक डिग्री देशांतर को पार करने में दो इस्थानों के इस्थानिय समय के बीच कितने मिनट का अंतर होता है अठारवे कोशन का राइट आंसर हैगा दोस्तो चार मिनट का यानि की अठारवे कोशन का राइट आंसर डी हो जाएगा यह आपको याद रखना है वही उन्निसवा कोशन है बर्नोली का प्रेमे किसे संबंदित है दोस्तो इस कोशन का राइट आंसर हैगा उर्जा के संबंदित है यानि की ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो बीसवा कोशन है मानव सरीर में किसकी अधिक्ता से रध्यगात होता है तो राइट आंसर हैगा कोलेस्ट्रॉल से यानि की ऑप्शन डी राइट आंसर हैगा बीसवे का से उतर एक्विसवा कोशन है पूर्वी मद्दय रेल्वे का मुख्याली कहा। तो ये है हाजी पूर यानि की ऑप्शन ए राइट आंसर हैगा एक्विसवे कोशन का से एक्विस या आद रखना है 22 कोशन है मानव सिरी का सबसे बड़ा अंग कौन सा है दोस्तो राइट आंसर हेगा तवचा यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो किसे चीन का रास्ट पिता कहा जाता है तो 23 कोशन का राइट आंसर हेगा डोक्टर सनियात सेन को यानि की बी राइट आंसर हेगा 23 कोशन का से उतर रास्टे राजमार्ग NH2 किन दो सेरो के को जोड़ता है दोस्तो 24 कोशन का राइट आंसर हेगा दिल्ली और कोलकता को यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा 24 वे कोशन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है 25 वा कोशन है मदू में रोग किसकी कमी से होता है दोस्तो 25 वे कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा मदू में रोग किसकी कमी से होता है तो राइट आंसर हैगा इंसुलीन की कमी से 25 कोशन का राइट आंसर हो जाएगा C, ये आपको याद रखना है 26 कोशन है विदुत के द्वारा लगी हुई आग को रोकने है तो किसका प्रियोग होता है तो राइट आंसर हैगा पायरीन का यानि की राइट आंसर इस ओप्शन A हो जाएगा ठीक है इसका ये भी आप नोट कर सकते है C, C, L, 4 Is the right answer 27 है The taste of my life उस तक के लेखक कोन है राइट आंसर हैगा यानि की ऑप्शन A, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इस कोशन का सेवता दोस्तों 28 वा कोशन है अपरी सदन यानि की राज्यसभाद की कितने सदश्यों की न्युक्ति भारत के रास्पति द्वारा की जा सकती है तो राइट आंसर हैगा 12 सदश्यों की यानि की B राइट आंसर हो जाएगा गोल गुम्बज को किसने अभी कल्पित किया था राइट आंसर इस दाबुल के याकुत ने यानि की राइट आंसर डी हो जाएगा 29 कोशन का सेवत्तर या आपके अदगना है देखे 29 में से आप लोग ने कितने कोशन के आंसर सही के हैं या आप मुझे कमेंट बोक्स में बताएंगे ओफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी कहा वस्तित है या आपके लिए टेस्ट कोशन है इस question का भी answer सबी student को comment box में जरूर बताना है only top study app को download नहीं किया है तो download कर लीजे और 5 star की rating भी करना इसके बाद में आपको यहां से regular current affair की pdf मिलना start हो जाएगे 6000 question answers वाली जो हमारी master pdf है दोस्तो इस master pdf में आपको हर एक subject की master pdf मिलते है यानि की history, geography, politics, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static, gk, current affair, 233, सब कुछ इसमें मिल जाता है और खास बात यह है कि अभी जबरदस्त offer चल रहा है आप यह सारी pdf मात्र 170 रुपे में ले सकते हैं अगर आप यह सारी pdf अलग-अलग से लेंगे तो 500 रुपे की यह pdf पड़ेगी अगर आप एक साथ लेते हैं दोस्तो तो यह मिल जाएगी केवल 170 रुपे में complete syllabus है इसके बाद में कोई pdf या बुक लेने की जोड़त नहीं पड़ेगी पीडियाप को कैसे लेंगे यह रहा हमारा वोटसप नंबर इस पर तुरंत मैसिज करिए कि सर मुझे मास्टर पीडियाप लेनी है तो आपको एक लिंक मिलेगा लिंक पर किलिक करके पेमेंट करके आप पीडियाप ले सकते हैं डिस्क्रिप्शन बोक्स में भी लिंक अब लेवल हैं वहां से भी पर्चेज कर सकते हैं वीडियो अगर आपको पसंद आईए तो लाइक सेर करिए चैनल पर नए है तो सब्सकाइब करिए बैल ऐकन कौन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिसना हूँ थेंक यू सो मच बाई बाई आवरीवन टेक केर ख्याल लखे अबना